Welcome दोस्तों, मैं हूं Advocate Jitendra. आज की वीडियो के अंदर बताने वाला हूं कि अगर पति Divorce के लिए एक्स पार्टी यूज करता है, यानी कि एक्स पार्टी Divorce के लिए अप्लाई करता है, तो यहाँ पे पति बुरी तरह से फंस सकता है। तो वो किस तरीके से फंस सकता है, उसको कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए अगर वो एक्स पार्टी के लिए अप्लाई करता है, तो एक्स पार्टी Divorce के लिए अप्लाई करता है तो कौन सी सावधानियां बरतनी पड़ेगी, पूरी डिटेल इस वीडियो के अंदर एक एडवोकेट होने के नाते मैं बताने वाला हूँ। तो बिल्कुल अंत तक आपको ये वीडियो देखना है। उससे पहले बता दूं, इस चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe भी कीजिए, बेल आइकन भी दबाइए, इस वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए और लोगों को भी जानकारी का पता चल सके। और मेरे से अगर बात करना चाहते हैं, कोई भी लीगल प्रॉब्लम है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे नंबर भी दिए गए हैं, अपॉइंटमेंट लेके आप मुझसे बात भी कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैं बता दूं कि ज़्यादातर अगर Divorce के केस अप्लाई किए जाते हैं तो बेस्ट रिजल्ट कौन से केस में मिलता है, वो मिलता है म्यूचुअल Divorce के लिए जो अप्लाई करते हैं, यानी कि पति और पत्नी की जिस केस के अंदर सहमति होती है Divorce लेने की, उनमें ही जल्दी Divorce मिल पाता है। नहीं तो एक्स पार्टी Divorce के केस में क्या होता है कि ये केस बहुत लंबे चलते हैं, छः से आठ साल तक लग जाती है इन केस के अंदर। अगर उपयुक्त ग्राउंड पति के पास में नहीं है, उसके पास में सॉलिड एविडेंस नहीं है, तो बिल्कुल पति को यहाँ पे छः से आठ साल तक लग जाते हैं। कई केसों में तो Divorce हो ही नहीं पाता है, बहुत लंबे चलते हैं और फिर भी Divorce नहीं मिल पाता है। तो क्या होता है कि इसमें पति के पास में सॉलिड एविडेंस नहीं होते हैं। अगर जब तक सॉलिड एविडेंस पति के पास में नहीं है तब तक पति को एक्स पार्टी Divorce के लिए अप्लाई नहीं करना चाहिए। या फिर पति को अप्लाई कब करना चाहिए? अप्लाई उसको जब करना चाहिए जब अगर पत्नी ने और भी केस उसके ऊपर लगा रखे हैं, जैसे फोर नाइन्टी एट ए का लगा रखा है, फोर जीरो सिक्स का लगा रखा है, या फिर वन ट्वेंटी फाइव मेंटेनेंस का लगा रखा है, और इन केस के अंदर अगर पति निर्दोष पाया गया है, पति के ऊपर ये झूठे आरोप लगाए गए हैं, तो इन केस के जो भी एविडेंस है या फिर इन केस का जो भी मतलब जजमेंट आया है, जो भी ऑर्डर आया है, उन ऑर्डर के आधार के ऊपर पति यहाँ पे एक्स पार्टी Divorce ले सकता है। तब उसको एक्स पार्टी के लिए अप्लाई करना चाहिए। या फिर उसके पास में एविडेंस है प्रॉपर, जो भी स्ट्रॉन्ग एविडेंस होते हैं Divorce लेने के, एक्स पार्टी Divorce लेने के, वो हैं, तभी उसको एक्स पार्टी Divorce के लिए अप्लाई करना चाहिए। नहीं तो फिर क्या होता है कि अगर वो एक्स पार्टी Divorce के लिए शुरुआत करता है तो पत्नी उसके ऊपर कई केस कर देती है।
कई केस मतलब H M A twenty four section interim maintenance का केस कर देती है, या फिर वो उसके ऊपर वन ट्वेंटी फाइव मेंटेनेंस का कर देती है, चाइल्ड मेंटेनेंस का कर देती है, फोर नाइन्टी एट ए का कर देती है, फोर जीरो सिक्स का कर देती है, थ्री फिफ्टी फोर का कर देती है, थ्री सेवेंटी सिक्स का कर देती है। तो ऐसे कई केस वो कर सकती है जिसमें पति पूरी तरह से फंस सकता है। तो यहाँ पे अगर एक्स पार्टी एविडेंस उसके पास में है, एक्स पार्टी डाइवोर्स लेने के एविडेंस है, तो वो तभी अप्लाई करे, नहीं तो अप्लाई नहीं करे, नहीं तो वो पत्नी पति के ऊपर केस भी कर सकती है। तो यहाँ पे इस बात को बिल्कुल ध्यान में रखना है। तो पूरी जानकारी आपके समझ में आ गई होगी, तो इस वीडियो को लाइक करके और शेयर भी कर दीजिए जो लोगों को भी जानकारी का पता चल सके। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे नए वीडियो नए टॉपिक साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।